Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने केवीएल यानी कि लूप एनालिसिस से रिलेटेड आपके कुछ Numericals देखे। अब हम इस लेक्चर के अंदर उसी से रिलेटेड आपका एक इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक देखते हैं, that is potential divider rule, जो बहुत ही आपका, अ, Numericals के अंदर आपका बहुत ही हेल्पफुल रहेगा और आपका यहाँ से एक क्वेश्चन आपका लगभग आ ही जाता है आपका। तो देखते हैं आपका next is potential divider rule. So next is potential divider rule, या फिर इसको बोलते हैं वोल्टेज डिवाइडर रूल। ठीक है, Potential Divider Rule या फिर इसको बोलते हैं आपका क्या, वोल्टेज डिवाइडर रूल। ठीक है, तो देखिए मान लीजिए आपके पास में दो रेजिस्टेंस हैं, दो रेजिस्टेंस आपके इस तरीके से हैं, this is first resistance and this is second resistance. ठीक है, ये आपका तब लगता है जब आपके रेजिस्टेंस किसके अंदर हो, सीरीज के अंदर हो। तो सबसे पहले तो आपका यहाँ पे लिखते हैं पोटेंशियल यानी कि वोल्टेज कब डिवाइड होती है आपकी, जब सीरीज के अंदर होती है, क्योंकि पैरेलल के अंदर तो आपकी सेम रहती है। ठीक है, तो आपकी हमेशा कब लगेगा, जब आपके, अ, रेजिस्टेंस किसके अंदर हो, सीरीज के अंदर हो। When, when resistance या फिर आपका बोले इंपिडेंस, रेजिस्टेंस या फिर इंपिडेंस, और ये इंपिडेंस आपका किसमें हो, इन सीरीज के अंदर हो। ठीक है, तब आपका ये क्या होता है, तब आपका अप्लाई होता है। तो यहां से आपका देखिए, मान लीजिए आपके पास में दो रेजिस्टेंस है, आपका रेजिस्टेंस का भी केस देखेंगे, इंपिडेंस का भी केस देखेंगे और कैपेसिटेंस का भी केस देखेंगे, तीनों केस यहां पे आपका देखेंगे। तो यहां से आपका देखिए, यहां पे आपका मान लीजिए कोई भी वोल्टेज सोर्स है, प्लस माइनस we. ठीक है, तो यहां से आपका अब जैसे ही आपका करंट फ्लो करेगा तो करंट क्या होता है, करंट सीरीज के अंदर आपका क्या रहता है, सेम रहता है। ठीक है, करंट आपका सीरीज में क्या रहेगा, सेम आपका रहेगा। तो यहां से अब इसके अक्रॉस यहां पे आपका क्या हो जाएगा, जब ये करंट आपका इसके थ्रू जाएगा तो यहां पे आपका कुछ पोटेंशियल ड्रॉप बनाएगा, that is V1। ये मान, मान लीजिए आपका पोटेंशियल ड्रॉप कितना है, V1 है आपका। सिमिलरली जब ये करंट आपका इसके थ्रू जाएगा तब आपका कितना करेगा क्रिएट, मान लीजिए V2। ठीक है, so what is V1, V1 आपका कितना हो जाएगा यहां से, V1 it is equal to I into R1। ठीक है, ये आपका हो जाएगा V1। अब यहां से what is I, I आपका क्या होता है, I it is equal to हम लिखते हैं V divided by R। ठीक है, V divided by क्या लिखते हैं आपका R। और यहां से टोटल आपका रेजिस्टेंस कितना नजर आ रहा है, अगर हम यहां से टोटल रेजिस्टेंस को देखें तो R1 plus R2 आपका नजर आ रहा है। तो R equivalent यानी कि equivalent resistance this is equal to R1 plus आपका क्या हो जाएगा R2। ठीक है, अगर एक और रेजिस्टेंस होता प्लस का आपका क्या हो जाता R3, यहां पे आपका रेजिस्टेंस आ जाता। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा देखो, so I it is equal to हम यहां से लिख सकते हैं V divided by R equivalent, और R equivalent की वैल्यू आपके पास में है that is R1 plus R2। तो यहां से इसकी वैल्यू पुट कीजिए, यहां से आपका क्या आएगा V divided by R1 plus R2 into R1। ठीक है, या फिर हम इसको लिख सकते हैं V into R1 divided by R1 plus R2। तो यहां से आपका कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन आपका ये निकला कि अगर आपको V1 निकालना है तो V1 निकालने के लिए आपका क्या करना है, टोटल वोल्टेज जितनी आपने वोल्टेज अप्लाई की है इनटू जिसके अक्रॉस आपको वोल्टेज निकालनी है उसका resistance divided by total resistance, ठीक है। ये आपका आ जाएगा क्या, V1। अब इसके बाद में हम यहाँ पे आपका देखेंगे V2। So what is V2? V2 it is equal to हम लिखेंगे I into R2। So what is I? I को हम लिख सकते हैं यहाँ से V divided by V divided by फिर से वही R1 plus R2 into R2। तो ये आपका क्या हो जाएगा, this is V2 and ये पहले वाला आपका क्या है, this is V1, ठीक है। तो जैसे आपने V1 निकाला वैसे आपका क्या हो जाएगा, V2 भी आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो था आपका किसके केस में, ये आपका लिख सकते हैं भाई यहाँ से डीसी के केस में है, ठीक है। सिमिलरली अगर आपके तीन रेजिस्टेंस होते हैं, अगर यहाँ पे आपका क्या होता, तीसरा भी रेजिस्टेंस आपका आ जाता, भाई एक और रेजिस्टेंस आपका ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो एक रेजिस्टेंस और अगर हम ड्रॉ करेंगे, मान लीजिए यहाँ पे आपका एक और रेजिस्टेंस है, सो this is R3, यहाँ से आपका मान लीजिए R3 resistance भी है, तो इसके अक्रॉस आपका वोल्टेज ड्रॉप कितना होता, V3। अब यहाँ से आर इक्विवेलेंट क्या होता, प्लस का आपका R3 भी आ जाता, तो प्लस का R3 होते यहाँ से आपका क्या हो जाता, अगर हम V3 की वैल्यू निकालते, so this is equal to I into R3। So this is I, I आपका कितना है, V divided by R equivalent, और आर इक्विवेलेंट आपका क्या है, R1 plus R2 plus R3। So this is V divided by R1 plus R2 plus R3 into R3। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, जितने भी आपके रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्ट होते जाएंगे वैसे वैसे आपका क्या होता जाएगा, यहाँ से वोल्टेज आपका आता जाएगा। हर एक के क्रॉस हम क्या निकाल सकते हैं, वोल्टेज आपका निकाल सकते हैं। तो तीन के केस में मैंने आपको बताया, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी आपका चेंज आ जाता, यहाँ पे भी प्लस are three आ जाता, यहाँ पे भी प्लस are three हो जाता आपका। तो जैसे जैसे आपके क्या होते हैं, हम यहां से कंक्लूजन क्या लिख सकते हैं, जिसके अक्रॉस आपको वोल्टेज निकालनी है, जी ठीक है, जिस रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपको वोल्टेज निकालनी है, मान लीजिए कोई भी रेजिस्टेंस है V R, this is equal to total voltage, V T मतलब टोटल वोल्टेज इनटू जिस रेजिस्टेंस के अक्रॉस निकालनी है यानी कि आर के अक्रॉस निकालनी है, R divided by R total. तो ये आपका क्या हो जाएगा, this is your conclusion, ठीक है। ये तो आपको मैंने बताया डीसी के केस में, यानी कि सिर्फ जब आपका क्या प्रेजेंट हो, आपका रेजिस्टेंस आपका प्रेजेंट हो। अब हम इसके अंदर देखेंगे एसी के केस में। एसी का मतलब आपका क्या हुआ, यहां से आपका ये आपका एसी सोर्स है, प्लस यहां से आपका इंपिडेंस है, so this impedance is Z1, ठीक है। ये आपका इंपिडेंस कितना है, Z1 है, और यहां से आपका क्या है, Z2 है आपका। सो this is Z2। यहाँ पे आपका टोटल वोल्टेज है V और फ्रीक्वेंसी आपकी मान लीजिए F है, क्योंकि आपका जो सिग्नल दिया हुआ होता है इस तरीके से होता है V M sine omega T, तो हम इसको लिखते हैं V comma F करके, यानी कि फ्रीक्वेंसी भी देना चाह रहा है और वोल्टेज भी आपका देना चाह रहा है। और ये वोल्टेज की जो आपकी बार लगाया हुआ है that is always R M S value. ये आपकी कौन सी वैल्यू होती है, आर एम एस वैल्यू आपकी होती है। तो जब आपका करंट फ्लो करेगा, मान लीजिए करंट आपका यहाँ से फ्लो कर रहा है पहले हाथ में, तो आई आपका करंट फ्लो करेगा, तो यहाँ पे आपका क्या करेगा, क्रिएट, यहाँ पे आपका कुछ वोल्टेज ड्रॉप बनाएगा, so this is V one and this is V two. तो यहाँ से वी वन की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, this is equal to I into Z one. अब आई आपका क्या है, I it is equal to V Total V divided by आपका क्या है, Z total, ठीक है, टोटल। तो Z total आपका कितना हो जाएगा, this is equal to Z one plus Z two. तो यहाँ से फिर से वही आपका इक्वेशन आ जाएगा, यानी कि V1 की वैल्यू आपकी क्या आएगी, this is total voltage यानी कि V है आपका इनटू जिसके अक्रॉस निकालनी Z1 divided by आपका क्या हो जाएगा, Z1 plus Z2। Similarly what is V2, this is equal to V into Z2 divided by यहां से आपका टोटल हो जाएगा, that is divided by Z1 plus Z2, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, this is across impedance. ये आपका किसके अक्रॉस आया है, ये वाला आपका किसके अक्रॉस आ गया, इंपिडेंस के अक्रॉस, ठीक है, this is across impedance. तो पहले वाला केस मैंने आपको बताया, ये आपका दूसरा केस है। अब हम देखते हैं आपका तीसरा केस, यानी कि आपका आपने डीसीए केस में आपने लगाना सीखा, फिर उसके बाद में आपने एसीए केस में देखा, वही होता है आपका। अब हम देखते हैं आपका कैपेसिटेंस के केस में क्या होता है। तो कैपेसिटेंस आपका क्या होता है भाई, what is capacitance. यहाँ पे आपका मान लीजिए दो कैपेसिटेंस है, एक कैपेसिटेंस आपका इस तरीके से है C1 और एक कैपेसिटेंस आपका है C2, ठीक है। यहाँ पे आपने अप्लाई किया हुआ है, मान लीजिए डीसी अप्लाई किया हुआ है, और डीसी अप्लाई का किया हुआ है तो एक बार तो आपके दिमाग में यही चीज आती है कि ये कैपेसिटेंस आपके ओपन सर्किट हो जाते हैं। ये मैं आपको बताऊंगा ट्रांजिएंट के अंदर आगे जाके, लेकिन फिलहाल आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे इसके अंदर क्या अप्लाई किया जाता है आपका यहाँ पे आ, वोल्टेज डिवाइडर रूल किस तरीके से अप्लाई किया जाता है। तो यहां से मान लीजिए वोल्टेज है आपकी V, तो अब आपको पता है करंट आपका क्या रहेगा, I। यहां से आपका वोल्टेज ड्रॉप बनाएगा V1, ये आपका वोल्टेज ड्रॉप बनाएगा V2, ठीक है। अब इसके केस में आपका क्या करेंगे, देखो यहां से आपका what is total voltage, sorry V1 आपको निकालना है, V1, ठीक है, V it one it is equal to V1 आपका कितना होगा, ये इंपॉर्टेंट है आपका। <clears throat> तो देखिए V1 it is equal to आपका क्या हो जाएगा भाई, this is equal to, अभी तक तो हम सीधा करते आए हैं क्या आपका यहां से डायरेक्ट इस तरीके से भाई आपका I into R one, लेकिन इसके केस में आपका इस तरीके से हम नहीं कर सकते हैं। कैसे, अब देखो यहां से क्यों नहीं कर सकते हैं वो भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपकी क्या है, कैपेसिटेंस के केस में जब कैपेसिटेंस आपके सीरीज में कनेक्ट हो तो आपका क्या होता है, charge, charge will remain same. यहां पे आपका चार्ज से देखेंगे, charge will remain same, charge आपका क्या होता है यहाँ पे सेम रहता है। इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहाँ पे जो चार्ज होगा C1 के अक्रॉस वही आपका किसके अक्रॉस होगा, C2 के अक्रॉस, यानी कि QC1 it is equal to QC2। ये वही टर्म्स है आपकी, कौन सी टर्म्स आपकी, यानी कि आपका जैसे करंट आपका सेम होता है ऐसे ही चार्ज आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा, क्योंकि I it is equal to क्या होता है, flow of charge per second, ठीक है। तो करंट अगर आपका सेम है तो चार्ज भी आपका क्या रहेगा यहाँ पे कैपेसिटेंस के केस में सेम रहता है। तो V1 आपका क्या हो जाएगा इसके हिसाब से, V1 को हम लिखेंगे Q it is equal to C into V होता है आपका, तो यहां से आपका लिखेंगे Q divided by C, ठीक है, Q divided by C। और क्योंकि यहाँ पे V1 के अक्रॉस है तो Q divided by हम क्या लिखेंगे इसमें, C लिखे, C1 लिखेंगे, ठीक है, Q divided by आपका क्या लिखेंगे, C1। अब what is Q, total Q आपका कितना है, तो Q it is equal to क्या होता है, C into V।
Q it is equal to आपका क्या होता है, C into V। Now what is C? अब C आपका क्या होगा यहाँ पे, टोटल आपका भाई C1 और C2 का कॉम्बिनेशन। और आपको पता है जब कैपेसिटेंस आपके सीरीज के अंदर होते हैं तो आपका क्या होता है, यहां से one upon C total this is equal to one upon C one plus one upon क्या रहता है आपका C2। तो C total it is equal to क्या लिखेंगे, C1 C2 divided by C1 plus C two. अब इसकी वैल्यू हम यहां पे आपका पुट करने वाले हैं, ठीक है। तो यहां से आपका Q it is equal to आपने क्या लिखा, C T into V, तो V into C one into C two divided by C one plus C two, और साथ में आपका क्या है, यहां पे आपका है C1। तो इस बार आपका क्या हो जाएगा, यहां से C1 से C1 cancel out हो जाएगा। So this is equal to V into C two divided by C one plus C two. तो इसका मतलब voltage across V one it is equal to this आ जाएगी। यानी कि कैपेसिटेंस के केस में ये जो फंडा था ये आपका चेंज हो जाता है। कैसे चेंज हो जाता है, यानी कि यहां पे हम लिखेंगे V आपका क्या है, यहाँ पे टोटल वोल्टेज है, ठीक है, कैपेसिटेंस आपका सेकंड वाला, कैपेसिटेंस यहाँ पे सेकंड वाला डिवाइडेड बाई टोटल कैपेसिटेंस, ठीक है। ये आपका रिवर्स हो जाता है किसके केस में, याद रखिएगा कैपेसिटेंस के केस में, जबकि आपका रेजिस्टेंस और इंपीडेंस के केस में क्या रहता है आपका, सेम रहता है। Similarly what is V two, V two को भी हम क्या लिखेंगे, this is equal to Q divided by आपका क्या लिखेंगे यहां से C two, Q divided by क्या लिखेंगे C to. अब Q की वैल्यू पुट कीजिए, दिस इज इक्वल टू, यहां से दिस इज इक्वल टू ये वैल्यू आपने निकाली थी C T into V divided by C two. अब यहां से सी टी की वैल्यू आपका रखिए, this is C one C two और वी आपका टोटल है डिवाइडेड बाई आपका C2 है into C one plus C two. तो इस बार आपका कौन कैंसिल आउट हो जाएगा, C2 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और यहां से V2 की वैल्यू आएगी this is equal to V total into capacitance C one divided by C one plus C two. तो ये आपका आ जाएगा भाई किसके केस में आपका, that is this is in case of voltage V2। Similarly आप ऐसे ही है आपका, जैसे यहां पे था वैसे ही आपका किसके केस में आएगा, V2 के केस में आएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट था जी, ठीक है। ये तो आपका बुक्स के अंदर आपको आसानी से मिल जाता है। ये जो आपका है यहां से, यहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, यहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है कि V1 आपका क्या होगा कैपेसिटेंस के अक्रॉस और यहां से V2 क्या होगा। तो मैंने आपको करने का तरीका बताया, आपको करना कैसे है। अगर एग्जाम के अंदर आपके तीन कैपेसिटेंस का ये आ जाए तो अगर आपको ये मेथड आपको समझ में आया है तो आप इसको आसानी से क्या कर सकते हो, आपका निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये था आपका कौन सा रूल, Potential Divider Rule, इसको बोलते हैं आपका वोल्टेज डिवाइडर रूल भी आपका, या voltage division in series circuit. Voltage आपका कैसे डिवाइड होता है, कहां पे, सीरीज सर्किट के अंदर, ठीक है। तो ये था आपका इसके रिगार्डिंग। अब हम इससे आपका रिलेटेड कुछ देख लेते हैं इसके अंदर आपके Numericals. तो पोटेंशियल डिवाइडर से रिलेटेड आपका ये फर्स्ट न्यूमेरिकल है। यहां से, यहां पे आपसे क्या निकलवाना चाहता है, find the voltage needed across A B terminal. सबसे पहले तो आपको ए और बी के बीच की वोल्टेज बतानी है <clears throat> इस डायग्राम से।
So that the drop across, आपको दिया हुआ है ड्रॉप, किसके अक्रॉस ड्रॉप दिया हुआ है, 10 ओम रजिस्टर के अक्रॉस। आपको किसके अक्रॉस ड्रॉप दिया हुआ है, 10 ओम रजिस्टर के अक्रॉस, यानी कि हम कह सकते हैं इसके अक्रॉस आपको ड्रॉप दिया हुआ है। कितना ड्रॉप है आपका इसके अक्रॉस, इसके अक्रॉस आपका ड्रॉप है 45 वोल्ट, ठीक है। और फिर उसके बाद में जब आप टोटल निकाल लोगे तो आपको बताना है कि 5 ओम के अक्रॉस, इसके अक्रॉस आपका कितना ड्रॉप होगा। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे आपकी एक चीज जान लेते हैं कि यहाँ पे आपका क्या है, देखो यहाँ पे क्रॉस, यहाँ पे आपका कोई भी यहाँ पे इस टाइप से नहीं है कि आपका कनेक्शन दिया हो। कनेक्शन आपके दो टाइप से गिवन होते हैं, यानी कि कनेक्शन जब आपको करने होते हैं या तो हम लगाते हैं वहां पे क्रॉस, जैसे यहाँ पे आपका ये बड़ा गोला लगाया हुआ है, इसकी जगह या तो क्रॉस लगाता या फिर आपको डॉट दे देता, तो इसका मतलब आपका वहां पे कनेक्टेड है। अब यहाँ पे अगर आपका इस तरीके से गिवन है तो इसका मतलब ये आपका कनेक्टेड नहीं है। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, देखो यहां से इस टर्मिनल से अगर हम देखें, ये दो टर्मिनल है आपके, एक ये वाला और एक ये वाला टर्मिनल। तो इन दोनों टर्मिनल से आपका क्या है, देखो ये टर्मिनल तो आपका एक ही है, ठीक है, ऐसे ही ये टर्मिनल आपका एक है, ठीक है, ये आपका एक ही पॉइंट है, आगे आपका कुछ नहीं है। अगर यहाँ पे भी आपका कुछ होता तब आपका क्वेश्चन हो सकता है, कुछ और भी हो सकता था, ठीक है। तो फिलहाल आपका क्या है, यहाँ पे सिर्फ आपका इस तरीके से उसको केस को भी लेंगे जो मैंने अभी आपको बताया। तो यहां से आपका क्या है, देखो 30 और 10 ये दोनों आपके किसमें है, सीरीज के अंदर है। सिमिलरली 20 और 5 ये दोनों आपके किसमें है, सीरीज के अंदर है। कैसे, देखो इस कनेक्शन को हम इस टाइप से आपका बना सकते हैं भाई। इस कनेक्शन को कैसे बना सकते हैं हम, इस कनेक्शन को हम ऐसे बना सकते हैं, से this is a और यहाँ पे आपका क्या है, बी है आपका, ठीक है, ये ए है और ये आपका क्या है, बी है। अब यहां से आपका चले, ये वाला आपका क्या है, 5 ओम और साथ में आपका क्या है, 20 ओम है। तो हम यहां से आपका बनाएंगे इस कनेक्शन को। सबसे पहले ये आपका क्या है, यहाँ पे 5 ओम का है और फिर आपका किस ओम का है, यहाँ पे आपका गिवन है 20 ओम का, ठीक है। कितने ओम का आपका गिवन है, 20 ओम का, ठीक है। ये आपका हो गया दैट इज 5 ओम और यहां से आपका सीधा आपका आगे 20 और यहां सीधा आपका निकल गया किसमें, बी के अंदर। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आपका क्या है, ए और सी के बीच में आपका क्या कनेक्ट है, 30 है, और सी और ये वाला पॉइंट आपका एक ही है, तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका दैट इज 30 ओम आपका कह सकते हैं। यहाँ पे आपका पॉइंट आ गया सी और उसके बाद में आपका इसके सीरीज में 30 के सीरीज में आपका क्या है, 10 ओम का है, ठीक है। इसके सीरीज में आपका क्या है, 10 ओम का है। तो ये आपका गिवन है यहाँ पे इस बार, ठीक है। ये इस टाइप से आपका कनेक्शन गिवन है। तो इसको हम कैसे करेंगे, अब देखो यहां से आपका गिवन है कि आपका जो आ, यहां से आ, जो आपका 10 ओम है, यानी कि ये वाला जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस आपको ड्रॉप दिया हुआ है और ड्रॉप आपका कितना गिवन है, यहां पे आपका ड्रॉप गिवन है that is plus minus forty five volt, ये आपको गिवन है, ठीक है। इसको मान लेते हैं इस टाइप से आपका प्लस माइनस फोर्टी फाइव वोल्ट है। तो देखो ये वही केस हो गया जो अभी आपने पोटेंशियल डिवाइडर के अंदर देखा था। वहां पे आपका क्या था, मैंने आपको बताया भाई किसी भी रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपको क्या निकालनी होती है, पोटेंशियल जब निकालना होता है तो हम कैसे करते हैं आपका, यहां से इसके अक्रॉस अगर आपको निकालना है तो total voltage into this resistance divided by total resistance. तो सबसे पहली चीज तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपकी ये है कि यहाँ पे आपकी जितनी भी वोल्टेज होगी, वोल्टेज अक्रॉस ए बी, ये आपकी क्या रहेगी, पैरेलल के अंदर सेम रहेगी, ठीक है। तो इस ब्रांच को बाद में भी कंसीडर कर सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं कि इसको साथ साथ कंसीडर किया जाए।
इसको हम बाद में भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। तो हम सिर्फ आपकी कौन सी ब्रांच लेंगे, यहाँ से ये वाली ब्रांच, ठीक है, ये वाली आपकी लाइन लेंगे, यानी कि हम सिर्फ आपका किससे डील कर रहे हैं। सबसे पहले यहाँ से मैं आपको बना डायग्राम बना के दे देता हूँ, दैट इज यहाँ पे 30 ओम का, और फिर आपका डील करेंगे हम किसके साथ में, 10 ओम के साथ में, ठीक है। ये आपका डीलिंग का आपका हो गया, that is 30 and this is 10, क्योंकि पैरेलल के अंदर आपकी वोल्टेज क्या रहती है, सेम आपकी रहती है। और यहाँ पे आपको निकालनी है वी ए बी, और यहाँ पे आपको गिवन है voltage across 10 ohm, this is equal to कितना, 45 वोल्ट। ये आपका गिवन है 45 वोल्ट आपकी वोल्टेज है। अब दिस इज इक्वल टू, ये आपका क्या होता है, टोटल वोल्टेज। अब टोटल वोल्टेज कितनी है, वी ए बी। भाई अगर हमें वोल्टेज अक्रॉस 10 ओम निकालना है तो टोटल वोल्टेज आपके निकालेंगे वी ए बी इंटू जिसके अक्रॉस निकालना है उसका रेजिस्टेंस यानी कि 10 ओम का, डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टोटल 30 प्लस 10, 30 प्लस 10, ये इस तरीके से आपका निकालेंगे। तो यहाँ से आपका बिल्कुल सिंपल हो जाएगा, this is equal to 10 V A B divided by आपका क्या हो जाएगा, दैट इज 40। और यहाँ से अब आपका 10 से आपका ये कैंसिल आउट और V A B it is equal to 45 into 4, this is equal to 180 volt. तो आपके पास में कौन सी वोल्टेज आ गई है, आपके पास में टोटल वोल्टेज आ गई है। टोटल वोल्टेज इस कॉम्बिनेशन कितनी है, 180 वोल्ट है, ठीक है। तो आपसे दोनों तरीके से पूछ सकता है, आपसे ये भी पूछ सकता है कि यहाँ पे गिवन हो और फिर आपसे निकलवा, निकलवा सकता है, या फिर आपको डायरेक्ट वोल्टेज दे सकता है जैसे इस बार आपकी दी है और आपसे निकलवा सकता है कौन सी आ, आ, जो टोटल वोल्टेज है वो आपकी निकलवाइए, जैसे आपका इसको केस के अंदर है, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया कौन से आपका फर्स्ट का आपका आंसर। अब देखते हैं आपका second, also find the corresponding drop across 5 ohm resistor. अगर आपके पास में टोटल वोल्टेज आ गई है तो अब आप निकाल के मुझे बताइए किसके अक्रॉस आपका 5 ओम रेजिस्टर के अक्रॉस। तो कैसे निकालेंगे, देखो बहुत ही आसान है आपका, वोल्टेज अक्रॉस 5 ओम। अब टोटल वोल्टेज अगर आपकी आ गई है तो वोल्टेज अक्रॉस 5 ओम, इसके अक्रॉस आपको वोल्टेज बतानी है। यहाँ पे आपकी वोल्टेज क्या आएगी, तो यहाँ पे <clears throat> आपकी वोल्टेज कैसे निकाल सकते हैं भाई, टोटल वोल्टेज, टोटल वोल्टेज आपकी क्या है, वी ए बी है आपका, यहाँ से वी ए बी है इनटू जिसके अक्रॉस निकालनी है उसकी 5 डिवाइडेड बाई टोटल, इसी कॉम्बिनेशन की, सिर्फ इसकी और इसकी, क्योंकि पैरेलल में आपकी क्या रहती है, सेम रहती है, तो हम इस ब्रांच को कुछ देर के लिए आपका क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, ठीक है। आपका डायग्राम क्या हो गया, ये वाला हो गया, ठीक है। अब यहां से आपका क्या हो जाएगा, 20 प्लस 5, तो 20 प्लस 5, ठीक है। So this is equal to 180 into five divided by 25, 5 से आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, 5 आएगा और यहाँ से आपका आ जाएगा 36 वोल्ट, ठीक है, क्योंकि 360 का हाफ आपका कितना होता है, 180 होता है, तो यहाँ पे 5 टाइम से आपका डिवाइड होगा, 36 आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका 5 ओम के अक्रॉस। अगर आपसे पूछता find the voltage across 20 ohm, तो हम 20 ओम के भी अक्रॉस निकाल सकते हैं। Voltage across 20 ohm, this is equal to V A B into 20 divided by आपका कितना हो जाता है, 20 प्लस 5, ठीक है, इन दोनों के across. So this is equal to 180 into twenty divided by आपका क्या हो जाएगा 25। तो यहां से आपका क्या आएगा 4 और यहां से आपका क्या आएगा 5, ठीक है। तो ये आपका 5 से आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, दिस इज 36 और ये आपका आ जाएगा 144 वोल्ट। और आप इन दोनों का सम करके भी देख सकते हो, 144 प्लस 36 आपका टोटल कितना हो जाएगा, दैट इज इक्वल टू 180। आपका कितना आ जाएगा 180, ठीक है। और यहाँ पे सिमिलरली अगर इसके क्रॉस आपकी 45 है तो हम 30 के अक्रॉस भी निकाल सकते हैं। कैसे आपका निकालेंगे, voltage across 30 ohm, voltage across 30 ohm, this is equal to total voltage यानी कि 180 इंटू किसके अक्रॉस निकालनी है, 30 के across, into 30 divided by 30 plus 10 यानी कि 40। तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। और ये आपका आ जाएगा <clears throat> 180 डिवाइडेड बाई 4 यानी कि 45 और 45 into three that is equal to 135 volt. तो आप देख सकते हो 135 प्लस 45 ये फिर से आपका कितना होगा 180 आपका आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन, दोनों की वोल्टेज आपकी किसके बराबर होनी चाहिए, टोटल वोल्टेज के बराबर आनी चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया इस क्वेश्चन के अंदर। अब आपका एक चीज मैंने आपको और बताई थी कि अगर हम इसको आपका क्या कर दें, यहां से इस तरीके से करते हैं भाई, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हम क्या करते हैं, इसको कनेक्ट कर दें, तब आपका क्या कॉम्बिनेशन आएगा, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अब हम इसको आपका सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम <clears throat> यहाँ पे सी और डी को आपका क्या कर दें, शॉर्ट सर्किट कर दें, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट करने से आपका क्या होगा, देखो सबसे पहली चीज तो क्योंकि सी और डी के बीच में आपका कोई पोटेंशियल नहीं है, तो अगर ये वाला पॉइंट सी है तो इस पॉइंट का नाम भी हम क्या दे सकते हैं, यहाँ पे सी नाम दे सकते हैं, ठीक है। ये वाला भी आपका कौन सा है, सी है आपका। <clears throat> तो आप देखो अगर ये वाला जो 5 ओम है ये आपका यहाँ पे सी पे कनेक्ट है, से दिस इज ए, इसको हम ए नाम देते हैं क्योंकि कोई पोटेंशियल नहीं है यहां से यहां के बीच में। इसको हम बी नाम देते हैं क्योंकि यहां से यहां तक आपका कोई पोटेंशियल नहीं है, ठीक है। तो देखो जो आपका ए और सी के बीच में 30 ओम कनेक्ट है, वैसे ही ए और सी के बीच में 5 ओम भी कनेक्ट है, ठीक है। और दूसरा बी और सी के बीच में आपका 20 ओम है, तो आपका बी और सी के बीच में 10 ओम का भी है। तो यानी कि आपका क्या हुआ यहां से इस बार, देखो यहां से आपका इस बार ये हुआ कि जो आपका 30 ओम है, से दिस इज 30 ओम, ऊपर वाला आपका कितना है, दिस इज 30 ओम का, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट आपका क्या है, ए है, और ये वाला पॉइंट आपका क्या है, सी है। तो मैंने आपको बताया था कि ए और सी के बीच में आपका 5 ओम भी होगा, तो इसके साथ में हम क्या कनेक्ट कर सकते हैं, यहां से, यहां से आपका बना सकते हैं दिस इज 5 ओम। ये आपका कौन सा ओम है, दिस इज 5 ओम का। अब <clears throat> यहां से क्योंकि ये भी पॉइंट सी है और नेक्स्ट पॉइंट भी आपका सी ही रहेगा, ठीक है। तो यहां से आपका देखो सी और बी, अब की बार आपका कौन सा पॉइंट है, सी और बी, सी और बी के बीच में आपका क्या कनेक्ट है, 20 ओम का आपका कनेक्ट है।
सी और बी के बीच में आपका कौन सा कनेक्ट है, 20 ओम का कनेक्ट है, ठीक है। So this is point B, और क्योंकि ये पॉइंट सी है तो ये वाला पॉइंट भी आपका क्या हो गया, सी आपका पॉइंट हो गया। सिमिलरली बी और सी के बीच में आपका कौन सा पॉइंट है, 10 ओम का है। तो अगर आपका कोई भी रेजिस्टेंस बीच में ना हो तो उसको हम क्या बता सकते हैं, सेम पॉइंट आपका बता सकते हैं। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, this is, this is your, this is your 10 ohm, ठीक है। ये आपका कौन सा ओम है, 10 ओम का है, ठीक है। तो यहां से अगर ये वाला पॉइंट बी है तो ये भी पॉइंट बी है और ये वाला पॉइंट आपका क्या है, ए है। तो अब अगर <coughs> इस बार आपसे पूछता कि भाई आप बताइए मुझे वोल्टेज वी ए बी आपकी कितनी होगी, और कब, कब आपसे पूछता, जब आपका देता यही वाली सेम कंडीशन कि भाई 10 ओम के अक्रॉस आपका कितना रेजिस्टेंस है, 45। तो देखो ये आपका सर्किट सिंप्लीफाई होके मैंने आपको बताया। अगर आपका यहाँ पे आपका कौन सा है, दिस इज 45 वोल्ट, ये आपका कौन सा वोल्ट है, 45। तो क्योंकि पैरेलल के अंदर आपकी सेम वोल्टेज होती है तो इसके अक्रॉस भी आपका कितना आ जाता है, इसके अक्रॉस भी आपका 45 वोल्ट आपका आ जाता है, यानी कि पूरे कॉम्बिनेशन के अक्रॉस आपका कितना है, 45 वोल्ट है, ठीक है। तो अब हम इसका इक्विवेलेंट निकालते हैं सबसे पहले। अब इसका हमें इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा, फिर आपका सोल्व होगा, यानी कि पहले इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, फिर इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा। तो इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन और इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या आएगा, सबसे पहले नीचे वाले का अगर हम देखें तो यहां से इसका हम निकाल सकते हैं 20 into ten divided by twenty plus ten. तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, 200 डिवाइडेड बाई 30, यानी कि आपका नीचे वाला क्या हो गया, 20 डिवाइडेड बाई 3। अब ऊपर वाला भी देख लेते हैं, तो यहां से आपका आएगा 30 इंटू फाइव डिवाइडेड बाई आपका क्या, 30 प्लस 5, ठीक है। तो यहां से थर्टी फाइव, ओ सॉरी 150, ऊपर वाले से आपका आ जाएगा 150 डिवाइडेड बाई आपका कितना हो जाएगा, 35। तो यहां से आपका क्या आएगा, 150 divided by this, so this will becomes, this is, uh, uh, 30 divided by आपका 7, ये आपका आ जाएगा 30 डिवाइडेड बाई 7, क्योंकि 30 इंटू फाइव वन फिफ्टी और 7 into five that is this. तो यहां से आपका आ गया 30 बाई 7 और यहां से आपका 20 डिवाइडेड बाई 3। तो इस बार आपका क्या हो जाएगा, यहां से इस बार आपका कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके से आएगा, this is 30 divided by 7 और यहां नीचे आपका क्या हो जाएगा, that is यहां से आपका आ जाएगा 20 डिवाइडेड बाई 3। और इस बार आपका क्या गिवन है यहाँ पे, इस बार आपका गिवन है कि इसके अक्रॉस आपकी 45 वोल्ट है, तब आपका बताइए वी ए बी आपका कितना होगा, ठीक है। तो यहां से अब क्योंकि आपका वोल्टेज किसके अक्रॉस गिवन है, 20 डिवाइडेड बाई 3 के अक्रॉस गिवन है, दिस इज इक्वल टू कितना आपका 45 वोल्ट। और ये तो आपकी होगी गिवन आपकी, अब कितनी क्या होती आपकी, that is equal to voltage V A B into जिसके अक्रॉस निकालनी है उसकी, यानी कि 20 डिवाइडेड बाई 3 डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टोटल, यानी कि 30 divided by 7 plus, uh, 20 divided by 3, ठीक है। तो यहां से पहले इसका एलसीएम ले लेते हैं, उसके बाद में आपका सिंप्लीफाई करेंगे। V A B into twenty divided by three और यहां से आपका एलसीएम आ जाएगा 21, यहां से 33 90 और यहां से 140, 140 प्लस 90 that is 230 divided by आपका कितना 21, ठीक है, यानी कि 7 इंटू थ्री। तो यहां से 3 से आपका, अ, 3 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और यहां से आपका आएगा, V A B into twenty into seven divided by आपका कितना? टू थर्टी तो ये आपका ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल आउट आपका हो जाएगा। This is fourteen ये आपका क्या हो जाएगा? This is equal to fourteen V A B divided by twenty three ठीक है तो वी ए बी आपको निकालना है। V A B it is equal to forty five देखो यहाँ से forty five into twenty three into twenty three divided by आपका कितना है? फोर्टीन आपका है। ठीक है तो यहाँ से जब हम इसको सोल आउट करेंगे तो आपके कौन सी वोल्टेज निकल आएगी? वी ए बी आप इसको कैल्शियम में निकाल के देख सकते हो कि आपकी वोल्टेज कितनी आएगी। ठीक है तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको मैंने बताया सारे के सारे कंसेप्ट। दूसरी चीज मैंने आपको बताया कि इस टाइप का अगर आपका कोई और कंसेप्ट भी आ जाता है तो आपको कैसे सोल आउट करना है। ठीक है, कैसे किस तरीके से आपको कनेक्शन देखने हैं। अब हम इसके अंदर आपका देखते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल। इस क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या आ, निकलवाना चाहता है, पहले आपका पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन को। ट्वेल्व वन ओम रेजिस्टेंस, बारह आपके वन ओम के रेजिस्टेंस है, यानी कि बारह रेजिस्टेंस आपको गिवन है। ठीक है, आर यूज्ड एज एजेस, इसको एजेस की तरह यूज किया गया किसके लिए? टू फॉर्म ए क्यूब, आपका क्यूब निकालने के लिए। द रेजिस्टेंस, सबसे पहले तो हम एक क्यूब बना लेते हैं, उसके बाद में आगे पढ़ते हैं। ठीक है, इन रेजिस्टेंसेस से आप क्या बना लेते हैं, एक क्यूब बना लेते हैं। तो यहाँ पे आपका सबसे पहले हम बनाएँगे एक स्क्वायर के फॉर्म में। इट इज, ये आप सारे के सारे रेजिस्टेंस आपके लास्ट में लिखेंगे वन ओम के हैं। ठीक है, कितने ओम के हैं आपके? वन ओम के हैं। तो यहाँ से ये आपका क्या हो गया, एक स्क्वायर आपका हो गया। ठीक है, सभी रेजिस्टेंस आपके कितने ओम के हैं? वन ओम के हैं आपका। सिमिलरली यहाँ पे आपका दूसरा है, इट इज लाइक दिस. ठीक है, इसको थोड़ा नीचे करते हैं भाई। यहाँ से ये आपका अगला next, it is like this, ये आपका दूसरा स्क्वायर हो गया। ठीक है, इट इज लाइक दिस. तो टोटल आपके कितने रेजिस्टेंस हो गए? एट आपके हो गए, एक स्क्वायर में एक स्क्वायर में, और बाकी के आपके जो बच गए वो इनको कनेक्टिंग करने के लिए हैं। यानी कि यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस है, इट इज लाइक दिस, दूसरा आपका यहाँ पे है, इट इज लाइक दिस, एक आपका रेजिस्टेंस यहाँ पे कनेक्ट है, ठीक है, और एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ पे कनेक्ट है। ठीक है, तो ये आपका क्या बन गया, इट इज एक क्यूब। ये एक क्यूब की शेप में आप इसको समझ सकते हो, it is like a cube. अब यहाँ पे आपका क्या है, हर रेजिस्टेंस आपका कितने ओम का है, वन ओम का है आपका। हर रेजिस्टेंस आपका कितने ओम का है भाई, वन ओम का है। ठीक है, इट इज वन ओम. हर रेजिस्टेंस आपका कितने ओम का हुआ, वन ओम का। या फिर हम इसको लिख सकते हैं भाई सारे के सारे जो रेजिस्टेंस हैं वो रेजिस्टेंस आपके क्या है, व्हाट इज, ये आपके R it is equal to one ohm. तो या तो हम इसको वन ओम से रिप्रेजेंट करें या फिर इसको आर बोल दें आपका। लास्ट में आपका लिख देंगे आर की जगह कितना, वन ओम का। और आपका आगे क्या कह रहा है, the resistance between two diagonally opposite corners of the cube. ठीक है, आपको रेजिस्टेंस बताना है कितना होगा आ, पूरा आपका क्यूब का। ठीक है, sorry, the resistance between two diagonally opposite corners. ठीक है, डायगोनली अपोजिट, तो डायगोनली अपोजिट आपका कौन सा होगा, या तो हम बोले भाई आपका ये वाला टर्मिनल है, देखो यहां से आपका इसके और इसके बीच में, ठीक है, इन दोनों के बीच में आपको क्या बताना है, रेजिस्टेंस आपका बताना है। So this is A terminal और ये आपका कौन सा टर्मिनल है, बी टर्मिनल, ठीक है। ए और बी के बीच में आपको क्या बताना है, रेजिस्टेंस आपका बताना है। तो सभी की आपकी मार्किंग करते हुए चलेंगे। So this is C, this is D, this is E, this is F, this is G, this is H और ये आपका बी गिवन है, ठीक है। इस तरीके से आपने इसकी क्या कर दी है, मार्किंग आपने कर दी है, ठीक है, कि यहां से आपका इस तरीके से आपका क्या होगा, टोटल आपका आएगा। तो हमें यहां से निकालना क्या है, डायगोनली अपोजिट का मतलब एक तो ये वाला अपोजिट है और इसके अपोजिट में आपका ये वाला है, तो हमें निकालना है resistance between A and B. तो ये निकालना चाहता है आर ए बी की वैल्यू बताइए आपकी क्या होगी, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम यहाँ पे देखो इसको प्रोसीड। सबसे पहले तो हम इसके अंदर करंट का डिस्ट्रीब्यूशन करवा के देखते हैं कि करंट आपका किस तरीके से जाएगा। तो मान लीजिए आपका जो टोटल करंट है वो आपका यहां से आ रहा है, this current is three I, मान लीजिए थ्री टाइम्स है आपका, आसान हो जाएगा, आई भी मान सकते हैं, थ्री आई भी मान सकते हैं, ठीक है। टोटल जो आई इक्विवेलेंट करंट है वो आपका कितना फ्लो कर रहा है, that is three आई। तो हम आर ए बी निकालने के लिए क्यों ना हम इसको ऐसे कर दें, R A B it is equal to, ये आपका कितना हो जाएगा, R A B it is equal to, मान लीजिए भाई इन दोनों के बीच में आपका कुछ पोटेंशियल है, this is V A B, ठीक है, this is V A B. तो देखो यहां से वी ए बी अगर आपका जा रहा है, ठीक है, तो हम इसको कैसे समझ सकते हैं, इसको हम ऐसे कर सकते हैं कि भाई यहां से आपका वी ए बी सप्लाई है, ठीक है, यहां से आपका आई ए बी सप्लाई है, जितना यहां से जाएगा उतना ही आपका वहां से आएगा, this is equal to I equivalent, और यहां से ये आपका क्या हो गया, this is are equivalent, और यहां से ऐसे लास्ट में हम करेंगे R equivalent it is equal to आपका V A B divided by I A B, ठीक है, R it is equal to V divided by I करके हम इसको लास्ट में फाइनली निकाल सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो यहां से आर ए बी आपको निकालना है। अब देखो सबसे पहले तो करंट का इसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं किस तरीके से आपका होगा। तो देखो जैसे आपका थ्री आई करंट मिलेगा, इसको हर एक ब्रांच के अंदर सेम आपका करंट मिल रहा है, यानी कि इसके अंदर भी वन ओम है, सॉरी रेजिस्टेंस आपका मिल रहा है, यहाँ पे भी आपका वन ओम का है और यहाँ पे भी आपका वन ओम है, यानी कि जो थ्री आई आपका करंट आया वो आपका तीन इक्वली पार्ट्स के अंदर आपका डिवाइड हो गया। यहां से आपका करंट कितना गया, this current is I, this current is also I and this current is also I. तीनों ब्रांच के अंदर आपका कितना करंट चला गया, आई आई करंट आपका चला गया है, ठीक है। अब हर एक करंट को हम आपका डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। यहां से सबसे पहले इस करंट को पकड़ते हैं, यहां से आपका I current जाएगा तो इसका मतलब दो पार्ट्स के अंदर इक्वल डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि इसको दो आपके बराबर आपके करंट मिलेंगे। यहां से आपका आई बाई टू और यहां से भी आपका कितना आई बाई टू, ठीक है, दोनों के अंदर आपका क्या है, बराबर करंट आपका चला गया है। अब इसके बाद में यहां से आपका I current आया, अब इसका देखते हैं आपका डिस्ट्रीब्यूशन, यहां से आपका आई बाई टू, इसके अंदर आपका आई बाई टू और यहां से भी आपका कितना है आई बाई टू, ठीक है। अब ये आई बाई टू यहां से आएगा और ये आई बाई टू यहां से आएगा, इसके अंदर आपका करंट आ जाएगा कितना आई, ठीक है, इसके अंदर आपका कितना करंट आ जाएगा, आई आपका करंट आ जाएगा। अब इसके बाद में ये वाला करंट आपका पकड़ते हैं भाई, यहाँ से आपका क्या होगा, I current आपका जाएगा, तो ये आपका डिवाइड हो जाएगा इसके अंदर आई बाई टू, और यहाँ पे भी आपका कितना आई बाई टू, ठीक है, इन दोनों के अंदर आपका कितना हो गया आई बाई टू। अब देखो आई बाई टू आपका यहाँ से आ रहा है, आई बाई टू आपका यहाँ से आ रहा है, इसका मतलब यहाँ से आपका कितना जाएगा, I current आपका आएगा, ठीक है। अब आई बाई टू आपका यहाँ से जा रहा है और आई बाई टू यहाँ से जा रहा है, तो इसके अंदर भी आपका कितना हो जाएगा, I current आपका आ जाएगा, यानी कि आई आपका यहाँ से आया, आई आपका यहाँ से आया और आई आपका यहाँ से आया, यहाँ से आपका टोटल करंट कितना आ गया है, this current is three I. तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, जितना करंट आपने भेजा था उतना ही करंट आपको वापस क्या हो गया, रिसीव हो गया, यानी कि करंट का डिस्ट्रीब्यूशन आपने बिल्कुल सही किया है, ठीक है। अब यहाँ से हमें क्या करना है, अब हम इसके अंदर आपका लगाते हैं लूप। कैसे लूप लगाएँगे, देखो हम स्टार्ट करते हैं ए, यहाँ से ए, ये वाला टर्मिनल आपका क्या है, ए है आपका, ठीक है। ए, आ, यहाँ से हम चलते हैं ए ई डी बी और फिर वापस में ए, ठीक है। इस तरीके से आपका लूप लगाते हैं, यानी कि applying loop analysis, applying loop analysis या फिर केवीएल आपका applying loop analysis in A, यहाँ से ए, फिर ई, ए के बाद में ई, फिर उसके बाद में डी, उसके बाद में डी, फिर उसके बाद में आपका बी और लास्ट में फिर से आपका क्या है, ए है आपका। इसके अंदर अब आप लूप एनालिसिस लगा के देखिए क्या आएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ से आपका लग चलते हैं भाई, सबसे पहले आपका क्या है, so this one is, this is plus and this is minus. तो सबसे पहले माइनस आपका वी ए बी, भाई लूप आपका लगाएँगे तो जैसे करंट फ्लो कर रहा है यहाँ से आपका स्टार्ट करेंगे, माइनस का क्या आएगा, वी ए बी आपका, so minus V A B, minus V A B, ठीक है। यहाँ से आपका कितना आ गया, this is minus का वी ए बी। अब इसके बाद में यहाँ से आपका चले, सबसे पहले ए से ई पे चलना है तो one into I into one आपका आ जाएगा, प्लस आई इंटू आपका क्या हो जाएगा, प्लस आई इंटू वन, ठीक है, आई इंटू आर, आर की वैल्यू कितनी है, वन है आपकी। फिर इसके बाद में यहाँ से यहाँ पे जाएँगे, यहाँ पे वन है और आई बाई टू है, तो प्लस में आपका लिखेंगे plus I by two into one, ठीक है, आई बाई क्या है आपका, ये टू है, इंटू आपका क्या है, वन है आपका, यहाँ से और ई और डी के बीच वाला, फिर डी और ई के बीच में आपका कितना करंट है, I current है, तो फिर आपका लिखेंगे प्लस आई इंटू वन। फिर उसके बाद में आपका क्या है, यहाँ से आपका सीधा आ गए माइनस का V A B, so this is equal to zero. ये आपका किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर आपका आ जाएगा। यहाँ से वी ए बी आपका दूसरी तरफ जाएगा भाई, V A B it is equal to, V A B आपका दूसरी तरफ जाएगा, दिस इज इक्वल टू, ये आपका वहाँ पे जाके प्लस हो जाएगा, this is I, this is I, यानी कि two I plus I by two, यानी कि आपका कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव आपका आ जाएगा। वन बाई टू आपका कह सकते हैं, इसको हम लिखेंगे five by two into I. ये आपका क्या आ गया, this is your V A B, ठीक है, ये आपका क्या आ गया, वी ए बी। अब हमें क्या निकालना है, आर ए बी निकालना है, और आर ए बी निकालने के लिए मैंने आपको बताया था हमें क्या करना है लास्ट में, V A B divided by I A B. और आई ए बी टोटल करंट आपने कितना सेंड किया, this is equal to I equivalent, और आई इक्विवेलेंट किसके बराबर है, this is equal to three into I के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, this is equal to V A B divided by आपका क्या हो जाएगा, this is I A B. Now what is V A B, V A B it is equal to Five by two into I divided by आपका कितना है, three into I. So this is equal to five by six, I से आपका आई आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, दिस इज इन ओम्स, यानी कि आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, ए आपका ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्यूब वाले जितने भी आपके क्वेश्चन आएंगे उनके अंदर आपको इस तरीके से क्या लगाना है, आपको केवीएल आपका अप्लाई करना है, और ऐसे आपका क्या लगाना है, सॉरी ऐसे हम निकाल सकते हैं आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ पे तो आपका रेजिस्टेंस इक्वल गिवन था, अगर सिक्स ओम भी होता तब भी आपका कोई फर्क नहीं पड़ता, तब भी आपका आंसर क्या रहता, यही रहता। कैसे आपका आंसर यही रहता भाई, वहां पे आपका क्या, सॉरी सिक्स ओम के अक्रॉस अगर यहाँ पे आपका मान लीजिए हर ब्रांच के अंदर आपका सिक्स ओम रेजिस्टेंस होता तो यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, बस यहाँ पे आपका चेंज आता, यहाँ पे six I, this is also six I and this is six I by two, ये आपका कैंसिल आउट होके थ्री आ जाता है यहाँ से, ठीक है। तो सिक्स सिक्स ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन आई, यहां से आपका क्या आ जाता, V A B it is equal to fifteen into I, ठीक है। यहां से आपका क्या आ जाता, फिफ्टीन इंटू आई, और करंट की वैल्यू वही होती तब आपका रेजिस्टेंस कितना हो जाता, फाइव बाई सिक्स, यानी कि जितना भी आपका रेजिस्टेंस यहां से होगा, चाहे कुछ कोई भी रेजिस्टेंस आपका चेंज करे, बस आर ए बी के अंदर आपको क्या करना है, this is equal to five by six into आपका क्या करना है यहां से फिफ्टीन का, सॉरी यहां से फिफ्टीन डिवाइडेड बाई थ्री, हाँ fifteen divided by three, five by six नहीं, फिफ्टीन डिवाइडेड बाई थ्री आपको करना है। ये तो सॉरी आपका फाइव बाई सिक्स है, this is fifteen divided by three, तो दिस इज इक्वल टू आपका कितना आ जाता है, this is equal to five ohm आपका आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी आपका होगा ये इक्वेशन आप याद रखिएगा और डायरेक्ट आपका क्या निकाल सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं। अब आपका देखते हैं एक और न्यूमेरिकल। इस क्वेश्चन के अंदर आपसे देखिए क्या निकालना चाहता है, for the circuit shown below find the current produced by battery, यानी कि ये जो बैटरी है आपकी ये कितना करंट आपका प्रोड्यूस करेगी ये आपको बताना है, ठीक है। तो करंट निकालने के लिए आपके पास में क्या होना चाहिए, देखो सबसे पहली चीज I it is equal to V divided by R, और आर यहाँ पे सिंगल तो है नहीं, यहाँ पे आर का इक्विवेलेंट है, तो V divided by आपको क्या मिलना चाहिए, आर इक्विवेलेंट, तभी हम इसमें निकाल पाएंगे कि आपका करंट आपका कितना फ्लो करेगा। तो देखो यहां से अगर हम इसको देखें तो आपको एक नजर आ रहा है डेल्टा कनेक्शन और एक आपका नजर आ रहा है स्टार कनेक्शन। अब आप सोचोगे कि भाई मैंने आपको स्टार और डेल्टा के बारे में तो बहुत पढ़ाया नहीं है, तो आप स्टार और डेल्टा का जो लेक्चर है वो टेंथ यूनिट के अंदर आपका देख सकते हो, टेन पॉइंट फोर या टेन पॉइंट फाइव के आसपास आपका जो लेक्चर होगा that is for star delta transformation, वो स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन का ही है, कैसे हम उसको कन्वर्ट करते हैं। बट फिलहाल ये आपका स्टार और डेल्टा से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। इसको हम फिर से आपका बनाएंगे इस सर्किट को, को और उसके बाद में आपको इसका हम प्रोसीड करेंगे। तो देखो सबसे पहली चीज तो आपको चार पॉइंट गिवन है, ए गिवन है, बी गिवन है, सी गिवन है और साथ में आपका क्या गिवन है, डी गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहां पे आपका बनाते हैं, से दिस इज ए पॉइंट, ये ए पॉइंट है, ये आपका बी पॉइंट है, ठीक है। यहां पे आपका सी पॉइंट है और यहां पे आपका डी पॉइंट है। इसको हम किसकी फॉर्म में आपका कन्वर्ट कर लेंगे, ब्रिज की फॉर्म में, ठीक है। तो सबसे पहले आपका यहां पे इनकी नंबरिंग करते हैं, A this is for B, this is C और this is D. ये आपका कौन सा है, डी है आपका। इस तरीके से मैंने आपको पॉइंट बताई चार। अब सबसे पहली चीज, तो यहाँ पे आपका क्या है, ए और सी। क्या ए और सी के बीच में आपका कोई है? देखो ए और सी के बीच में आपका फाइव ओम है, बाकी सभी रेजिस्टेंस आपके फाइव के ही है। तो बस आपको ये देखना है क्या ए और सी के बीच में है, तो बिल्कुल है आपका। ए और सी के बीच में आपका बिल्कुल क्या है, फाइव ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, this is for five ohm. अब क्या ए और डी के बीच में भी है? ए और डी के बीच में भी है आपका, ठीक है। तो ए और डी के बीच में भी आपका एक रेजिस्टेंस है। So this is like this, this is also five ohm. ये भी आपका कितने ओम का है, फाइव ओम का है, ठीक है। इसके बाद में क्या डी और बी के बीच में है? डी और बी के बीच में भी फाइव ओम है। डी और बी के बीच में भी आपका कितने ओम का है, फाइव ओम का है, ठीक है। फिर क्या सी और बी के बीच में भी है? सी और बी के बीच में भी आपका फाइव ओम है, तो इसको भी हम ड्रॉ करेंगे यहाँ से, this is also five ohm. ये भी आपका कितने ओम का है, फाइव ओम का है, ठीक है। सो ये आपका हो गया। अब क्या सी और डी के बीच में भी है? बिल्कुल सी और डी के बीच में भी आपका एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। सी और डी के बीच में भी आपका क्या है, एक रेजिस्टेंस है, this is of five ohm. अब उसके बाद में एक रेजिस्टेंस और बचा, कौन सा, ए और बी के बीच में। तो हम ऐसे तो इसको बनाएँगे नहीं, हम क्या करते हैं इसको यहाँ से इस तरीके से बना लेते हैं भाई। ये आपका रेजिस्टेंस हो गया, this is a और बी के बीच में है, ठीक है, दिस इज लाइक दिस. ये आपका एक रेजिस्टेंस हो गया ए और बी के बीच में। ये भी आपका कितने ओम का है, फाइव ओम का है। और क्या है ए और बी के बीच में, एक ए और बी के बीच में एक आपकी बैटरी गिवन है, एक आपकी क्या गिवन है यहाँ पे, एक बैटरी, यानी कि एक और आपका है, और यहाँ से आपका क्या है, बैटरी है आपकी। इसको हम ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं, दिस इज ऑफ फिफ्टी वोल्ट। अब आपको समझ में आया होगा सर्किट आपका बहुत ही आसान है। तो देखो सबसे पहले तो आपकी ब्रिज की कंडीशन, ब्रिज की कंडीशन के हिसाब से आपका क्या होता है, five into five, five into five, क्योंकि आपके बराबर हैं ये, ठीक है, फाइव इंटू फाइव। वैसे तो ब्रिज की जो कंडीशन होती है वो आपकी ऐसे नहीं देखी जाती कि भाई आमने सामने वाली ब्रांच के जो आपके रेजिस्टेंस होते हैं वो आपके इक्वल हो जाएँ। ये मैं आपको जब मेजरमेंट के अंदर पढ़ाऊँगा व्हीटस्टोन ब्रिज, तब आपको मैं बताऊँगा कि जो कंडीशन आपकी होती है वो आपकी क्या होती है कि इस ब्रांच के थ्रू यहाँ से, क्योंकि सी और डी है आपका, तो सी और डी के अक्रॉस आपका कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होना चाहिए, potential drop will be zero, और ना ही कोई करंट फ्लो होना चाहिए। जब ये कंडीशन सेटिस्फाई करती है सिर्फ तभी आप पे क्या कह सकते हैं हम कि आमने सामने वाले ब्रांच के जो आपके हैं यहाँ पे आपका क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, सिर्फ तब आता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल के लिए हम मान लेते हैं कि यहाँ पे क्योंकि फाइव और फाइव है आपका, यहाँ पे फाइव और फाइव है, तो five into five twenty five, five into five twenty five. तो यहाँ पे हम बता सकते हैं क्योंकि डीसी आपका सर्किट है कि यहाँ पे आपका कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। किसके अक्रॉस, आपका फाइव ओम के अक्रॉस। तो फाइव ओम के अक्रॉस अगर आपका कोई करंट फ्लो नहीं करेगा तो क्यों ना हम इस ब्रांच को यहाँ से ओपन कर दें, यानी कि इस फाइव ओम के रेजिस्टेंस को हम यहाँ से क्या कर देते हैं भाई आपका हटा देते हैं, ठीक है। अब जैसे ही आपका फाइव ओम का रेजिस्टेंस हटेगा तो हम यहाँ से आपका इस कंडीशन के हिसाब से current through CD will be zero, इसके थ्रू ना तो कोई पोटेंशियल ड्रॉप होगा और ना ही आपका कोई करंट फ्लो करेगा। यानी कि हम मान लेते हैं ये जो गिवन ब्रिज है ये आपका क्या है, लेट ब्रिज इज बैलेंस्ड।
ठीक है, ब्रिज आपका क्या है, बैलेंस्ड है। और क्यों है बैलेंस्ड? क्योंकि five into five, five into five है आपका, ठीक है, बराबर है आपके 25 यहाँ पे है और 25 इन दोनों का है आपका। क्रॉस वाले का क्या होना चाहिए आपका, बराबर होना चाहिए। तो यहां से आपने देखा five into five, five into five. अब देखो इसके बाद में क्या हुआ, जैसे ही आपने इसको हटाया यहां से, तो ये जो 5 है और ये वाला जो 5 है, ये दोनों आपके किसमें आ गए हैं, सीरीज के अंदर आ गए हैं, ठीक है। और ये वाला 5 और ये वाला 5, ये भी किसके अंदर आ गया आपके, सीरीज के अंदर आ गए हैं, ठीक है। यानी कि आपका सीरीज के अंदर क्या हो गया, सीरीज के अंदर कुछ इस तरीके से आ गया, यहां से 10 ओम आपका आ गया है और यहां से भी आपका कितना ओम आ गया आपका, 10 ओम का। This is also 10 ohm and this is also 10 ohm, ठीक है। यहां से आपका सिंपल हो गया, ए और बी के बीच में आपका इस तरीके से है, this point is A and this point is B. और क्या है आपका, ए और बी के बीच में आपका एक 5 ओम का भी है, इसको हम यहां से आपका ड्रॉ कर सकते हैं। और आपका ए और बी के बीच में एक बैटरी भी गिवन है, ठीक है, यहां से ऐसे। तो यहां पे आपका ये 5 ओम का है भाई आपका, और ये आपका 50 वोल्ट का है, ठीक है। ये 5 ओम वाला ये वाला रेजिस्टेंस है जो नीचे वाला मैंने आपको बताया था। तो देखो 10 और 10 का कॉम्बिनेशन, तो 10 into ten divided by ten plus ten, यहाँ पे जब भी दो सेम रेजिस्टेंस आपके पैरेलल में आ जाएं तो उनका हाफ हो जाता है, यानी कि इनका 5 आ जाएगा। आप इसको करके भी देख सकते हो, यहाँ से आपका 100 डिवाइडेड बाई आपका कितना 20, so this is equal to 5 ohm. तो अब इसका जो मॉडिफिकेशन आपका आएगा, 5 यहाँ पे बचेगा, यानी कि इसको हम बना सकते हैं भाई आपका 5 ohm, this is 5 ohm, और नीचे वाला भी आपका कितना है, this is also 5 ohm, ठीक है। और यहाँ पे आपकी एक बैटरी कनेक्ट है, दैट इज ऑफ 50 वोल्ट। ये आपकी कितनी वोल्ट की है, 50 वोल्ट की आपकी बैटरी है। तो अभी मैंने आपको बताया फिर से वही, जब दो सेम रेजिस्टेंस हो तो आपका क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है। तो यहां से आपका फिर से क्या आएगा, 5 into five divided by five plus five, twenty five divided by ten, so this is equal to 2.5 ohm, ठीक है। आपका कितना हो जाएगा, 2.5 ओम। तो 2.5 ओम यहाँ पे बचा आपका, अब 2.5 ओम, और यहाँ पे आपका क्या बचा है, दिस इज ऑफ 50 वोल्ट। ये आपका कितने वोल्ट का है बैटरी, 50 वोल्ट का, दिस इज ऑफ 2.5 ओम, ठीक है। तो यहां से अगर हम इसको सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा, देखो इसको सोल्व करने पे आपको 50 वोल्ट यहाँ पे है, दिस इज ऑफ 2.5 ओम, यानी कि 5 बाई टू। आपको मैंने पहले बताया था कि हमें क्या करना है, करंट की वैल्यू निकालनी है, उसके लिए आपको आर इक्विवेलेंट निकालना है। तो आर इक्विवेलेंट आपका कितना आ गया, R equivalent this is equal to 2.5 ohm. तो I it is equal to 50 divided by 5 into two, क्योंकि 2.5 को हम 5 बाई टू लिख सकते हैं। ये आपका कैंसिल आउट हो गया यहाँ से, और ये आपका कितना बचा यहाँ से I this is 10 into two, this is equal to 20 ampere. So current will be 20 ampere. Current आपका कितना आएगा, 20 एम्पियर आएगा। एक बार जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी इस टाइप के क्वेश्चंस की तो आपको करने में बहुत ही ज्यादा आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो इस लेक्चर के अंदर आपका इतना ही डिस्कस करेंगे। This is all about KVL. ये जो अभी आपने डिस्कस किया ये सारा का सारा किसके रिगार्डिंग था आपका, केवीएल के रिगार्डिंग। साथ में मैंने आपको बताया Potential Divider Rule. अब नेक्स्ट आपकी यूनिट आपकी जो आएगी दैट इज नोडल एनालिसिस आपका पढ़ेंगे, फिर आपका वहां से हम देखेंगे करंट डिवाइडर रूल और कुछ आपके मिक्सअप क्वेश्चन और साथ में आपका सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। तो नेक्स्ट यूनिट के अंदर आपका देखते हैं। Thank you, thank you so much for watching.